हेलो दोस्तों, मेरे youtubechannel SMK garden में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको अपनी लेमन ग्रास दिखाऊंगी जो मैंने एक बड़े से पोट में लगा रखी है और वो काफ़ी हद तक फैल गई है और काफ़ी लंबी भी हो गई है। इसलिए आज हम उसकी सफाई कर देंगे और उसकी कटिंग भी करेंगे। तो ये देखिए, ये है मेरी लेमन ग्रास और देखिए ये कितनी लंबी हो गई है और कितनी फैल चुकी है चारों तरफ। और जो इसकी लंबी लंबी पत्तियां हैं वो नीचे की तरफ झुकने लगी है। तो दोस्तों, आज मैं इसकी जितनी भी लंबी पत्तियां उनको सबको काट लूँगी। उससे पहले इसमें जो सूखी पत्तियां हैं मैं उन सबको हटा दूँगी। तो ये देखिए, मैं अभी पहले इसकी जो सूखी हुई पत्तियां हैं उनको कट करके इसमें से हटा दूँगी और उसके बाद में मैं इसकी जो ग्रीन पत्तियां हैं उनको काट लूँगी, क्योंकि जो सूखी हुई पत्तियां हैं उनको तो हम फेंक देंगे और जो ग्रीन पत्तियां हैं उनका यूज हम चाय में कर लेंगे, क्योंकि लेमन ग्रास को हम चाय में डालकर यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी चाय बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए, मैंने इसकी जो सूखी सूखी पत्तियां थी वो सारी काट ली है और एक साइड कर दी है। अब मैं इसकी जो ग्रीन पत्तियां हैं उनको काट लूँगी जो चारों तरफ झुकी हुई है। और ये देखिए, इसकी अभी मैं चारों तरफ झुकी हुई पत्तियां काट लूँगी। तो दोस्तों, लेमन ग्रास चाय में डालकर पीने से चाय काफ़ी अच्छी लगती है और चाय में नींबू जैसी खुशबू आने लगती है। तो दोस्तों, अगर आपके पास भी लेमन ग्रास हो तो इसे चाय में ज़रूर यूज करें और ना हो तो आप लेमन ग्रास ज़रूर लगाएं। तो ये देखिए, मैंने इसकी काफ़ी सारी पत्तियां काट ली है चारों तरफ से। तो दोस्तों, हम लेमन ग्रास की जितनी भी कटिंग करेंगे ये दोबारा से उतनी ही ज़्यादा फैलती जाएगी और पूरे पोट को फिर से भर लेगी। तो ये देखिए, मेरी लेमन ग्रास की हार्वेस्टिंग हो गई है। मैंने इसको चारों तरफ से कट कर दिया है और ये देखिए, मैंने इसकी इतनी पत्तियां काट ली है। अब इन सभी पत्तियों को मैं चाय में यूज कर लूँगी, इनको फेंकेंगे नहीं क्योंकि चाय में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनका। और ये देखिए, मेरे कुछ टमाटर भी लाल हो गए हैं, इनको भी आज मैं कट कर लूँगी। तो ये देखिए, अभी जो बाकी टमाटर बचे हैं उनका अभी कलर ग्रीन है, वो अभी लाल नहीं हुए हैं। ये कुछ ही टमाटर हैं जो रेड कलर के हुए हैं, तो इनको आज मैं काट लूँगी। तो दोस्तों, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय दोस्तों।